तो दोस्तो कैसे हो आप सभी लोग आई हो आप सभी अच्छी होंगे तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं My 24 Market Private Limited अप्लिकेशन के बारे में तो दोस्तो ये application real है या fake इसमें आपको investment करनी है या नहीं करनी है और दोस्तो ये application market में कब तक run करेगा सबसे पहली बात तो दोस्तो ये application में आप यहाँ पर ads देखकर पैसे कमा सकते हो लेकि उसके लिए आपको investment करना पड़ेगा दोस्तों टेली ग्राम चेनल पर आपको applications की अपडेट और information प्रॉइड कराता रहता हूं, तो आपको सारी जानकारी मिलती रहेगी, कौन कौनस application market में चल ला है, और कौनस application market से close हो चुका है, तो दोस्तों अपडेट अगर आपको मिलती रहेगी, तो future में कि आपका किसी भी platform पर loss नहीं हो पाएगा दोस्तो आप बहुत से ऐसे टेलीग्राम चैनल को जोईन कर लेते हो जो कि आपका reply तक नहीं करते हैं लेकिन दोस्तो ऐसा नहीं है मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर सभी users को reply करता हूँ और उनकी help भी करता हूँ तो दोस्तो आप टेलीग्राम के description में आपको मेरी user ID मिल जाएगी तो इस user ID पर आप मुझे message करके अपनी details या फिर अपने सवाले वगरा doubts वगरा पूछ सकते हो तो अब हम बात करते हैं my twice market application के बारे में तो दोस्तो यह एक ऐस application है जिसमें आप investment करोगे और इसके बाद ads देखकर यहाँ पर पैसे कमा सकते हो तो उसके लिए लेकिन आपको investment करनी पड़ती है तो दोस्तो यह ही हम बात करने वाला है कि इस application में आपको invest करना है या नहीं करना है देखो दोस्तो पहले कुछ applications आते हैं जिसमें आप investment करते हो इसमें आपको daily income मिलती है लेकिन यहाँ पर आप ads देखकर पैसे कमा सकते हो बहुत से trading application मार्केट में आते हैं तो दोस्तो सभी applications मार्केट में चलते हैं और सभी application में users investment करके पैसा बनाते हैं लेकिन दोस्तो अगर हम बात करें माई 24 मार्केट application के बारे में तो इस application में आपको ads देखकर पैसे कमाने हैं लेकिन मैं आपको पहले बता दूँ कि जो कि एक market में application पहले से run कर रहा है Grow India उसमें भी app ads देखकर पैसे कमा सकते हैं लेकिन दोस्तो वो application में काफी सारी users को withdrawal problem आ गई है क्योंकि बहुत से users ने investment किया तो उनका पैसा नहीं निकल पा रहा है क्योंकि company ने एक KYC वाल प्रोग्राम लॉंच कर दिया है लेकिन वहाँ पर आपको 8-10,000 रुपे investment करने पड़ेंगे उसके बाद ही आप अपना पैसा निकाल सकते हो तो दोस्तो यहाँ पर आप investment करोगे उसके बाद profit बनाओगे लेकिन अगर बाद में इस application में भी वही condition आ जाएगी कि 6-7,000 या 8,000 रुपे की आपको KYC करनी पड़ेगी तो फिर दोस्तो जितना आपका profit होगा वो सब इसी में चला जाएगा मतलब आप यहाँ से कुल मिलाकर अपना कुछ भी profit नहीं कर पाओगे तो दोस्तो ऐसे application में investment करके क्या ही फाइदा है जो last में आपके साथ स्केम कर दे मतलब आपको profit होने ही नहीं देगा यह application तो दोस्तो यहाँ पर कोई भी user investment नहीं करेगा चाहे आप new user हो और दोस्तो चाहे आप old user हो जो की पहले किसी भी application में investment कर चुके हैं तो दोस्तो टेली ग्राम पर मैं आपको real जानकारी बताता रहता हूँ बहुत से fake application मार्केट में आ जाते हैं जो की users को लूटने आते हैं तो मैं उनकी जानकारी आपको पहले ही बता देता हूँ क्योंकि अगर आपका profit नहीं होगा तो मैं आपको investment नहीं करवाँगा दोस्तो मैं आपको वही applications प्रवाइड कराता हूँ द्रॉल लगा पाओगे तो दोस्तो ये company इसी तरीके से scam करती हैं तो आपको मैं जानकारी बता देता हूँ यहां पर बहुत से fake application भी market में आ जाते हैं लेकिन आपको पता होना चाहिए कौन सा application real है या fake है आपको invest करना सही है या नहीं तो दोस्तो यहां पर तो कोई भी user invest नहीं करेगा दोस्तो मैं आपको हमेशा real जानकारी बताता हूँ यहां पर आप लोग investment करोगे तो आपको अपना profit भी करना चाहिए तो आप ऐसे application में ही investment करो यहां पर आपको profit की guarantee हो तो मैं आपको ऐसे ही applications provide कराता हूँ जिसमें आपका profit होगा बाकी यहां पर कोई भी user investment नहीं करेगा और मेरी update को follow करते रही है हमेशा आपका profit होगा तो दोस्तो अप्लिकेशन market में बहुत जल्दीच close होने वाला है और इस application में आगे KYC वाली problem भी आने वाली है तो यहां पर कोई भी user investment नहीं करेगा तो दोस्तो यह application जो है market में fake है इसमें कोई भी user investment ना करे तो दोस्तो आज की update यहीं तक थी और ऐसी जानकारी और updates में आपको आगे टेलिग्राम पर भी बताता रहूँगा तो दोस्तो अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दिना और दोस्तो मिलता हूँ फिर आपसे अगली update और अगली वीडियो में तब तक के लिए टेक केर रहें बाई बाई